इस वीडियो में अब हम ये डिस्कस करेंगे कि Receipt and Payment Account क्या है, हम इसके Features देखेंगे, कुछ छोटी-छोटी इंपॉर्टेंट बातें हैं इसी वीडियो में हमको स्टडी करनी है। पीछे वाली वीडियो के अंदर हमने ये डिस्कस किया था कि Not for profit Organisations क्या है, उसके Features, मीनिंग, कुछ और इंपॉर्टेंट बातें भी। मैंने आपको पीछे वाली वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप चाहें तो देख सकते हैं। तो आइए अब हम चलते हैं हमारे टॉपिक की ओर, that is Receipt and Payment Account. इसका मीनिंग क्या है? ये वो ऑर्गेनाइजेशंस रेडी करती हैं जिनका टारगेट प्रॉफिट कमाना नहीं होता। जो प्रॉफिट नहीं कमाना चाहते उनको क्या कहते हैं? Not for profit Organisations. ये ऑर्गेनाइजेशंस क्या करती हैं? Receipt and Payment Accounts को रेडी करती हैं। कब? फाइनेंशियल ईयर के लास्ट में। ये बनाते कैसे हैं? ये बनाते हैं एग्जैक्ट Cash Book की तरह, पर Cash Book और इसमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है। Receipt and Payment Account को बनाने से पहले हमारे पास Cash Book भी होनी चाहिए, क्योंकि ये ऑर्गेनाइजेशंस क्या करती है, ड्यूरिंग the year जितना भी इनके पास कैश आता है या जितना भी इनके पास से कैश चला जाता है या जो भी बैंकिंग ट्रांजैक्शन होती हैं उन सब के लिए Cash Book की हेल्प लेती हैं। जितनी भी Receipt and पेमेंट होंगी उनके लिए किसकी हेल्प लेती हैं? Cash Book. अब Cash Book के अंदर इन लोगों ने सब कुछ लिख रखा होगा, किसने कितना डोनेशन दिया, बी ने कितना दिया, सी ने कितना दिया, डी पर्सन ने कितना दिया, मोहन ने कितना डोनेशन दिया, सोहन ने कितना दिया, किसने कितना सब्सक्रिप्शन दिया, कितना खर्चा हमने कहां किया, सारी बातें आपको कहां लिखी मिलती है? Cash Book के अंदर। अब Cash Book के अंदर हो सकता है कि 50 लोगों ने सब्सक्रिप्शन दिया हो, आपको फीस दी हो, डोनेशन दिया हो, तो वो कितनी बार लिखा हुआ मिलेगा आपको? 50 बार, 100 बार लिखा हुआ मिलेगा। अब हमको क्या करना है, Cash Book में से मान लो सब्सक्रिप्शन की एंट्री आपको Receipt and Payment Account में करनी है, तो आप कैसे करोगे? मान लो सब्सक्रिप्शन आपके पास इतनी बार आया, तो आप सब्सक्रिप्शन का बस एक ही टोटल कर देना कि सब्सक्रिप्शन हमारे पास टोटल कितना आया, 1 लाख, और इस 1 लाख की एंट्री हम बस एक ही लाइन में सीधा कर देंगे। वो क्या लिखेंगे? Subscription. Receipt and Payment Account के अंदर हम सब्सक्रिप्शन सीधा लिख देंगे 1 लाख। हमको उस सब्सक्रिप्शन की अगर डिटेल देखनी है तो डिटेल तो हमारे पास Cash Book में रखी है। तो इसीलिए जो रियलिटी में Receipt and Payment Account होता है वो Cash Book की समरी होती है, क्योंकि Cash Book के अंदर पता नहीं 1000 आइटम्स मिलेंगे। अब हम 1000 की 1000 आइटम्स इसमें लिख दें तो इसके बनाने का फायदा क्या? हम क्या करेंगे, यहां पर जो एक ही टाइप की आइटम्स हैं उनको टोटल करके यहां पर लिख देते हैं। इसलिए जो Receipt and Payment Account होता है ये Cash Book का एक समरी फॉर्म होता है, एक जैसी आइटम्स को हम टोटल करके यहाँ पे लिखते रहते हैं। तो ये है हमारा Receipt and Payment Account. तो Receipt and Payment Account के लिए आपको Cash Book से एंट्री उठाने का टॉपिक इस चैप्टर में नहीं मिलेगा। आपको क्वेश्चन के अंदर सीधा Receipt and Payment Account बनाने के लिए कहा जाएगा। छोटी-छोटी आइटम गिवन होंगी, आप सीधा बना सकते हो। आपको ऐसा कुछ टिपिकल टॉपिक नहीं दिया जाएगा कि आपको Cash Book से ये रेडी करना पड़े। ये जो बात मैं आपको अभी बता रहा था ये आपकी नॉलेज के लिए बता रहा था कि Receipt and Payment Account reality में Cash Book की एक समरी फॉर्म होती है। यस, अब बात आती है कि डिफरेंट डिफरेंट डेट्स के ऊपर सब्सक्रिप्शन आते हैं, डोनेशन आते हैं। जो बात मैं आपको अभी बता रहा था तो उसको हम टोटल करके सीधा ही यहाँ पे लिख देते हैं। ये बात मैंने आपको भी बताई थी। फिर नेक्स्ट बात हमको क्या बताई जा रही है कि जितनी भी ट्रांजैक्शन हमारी Cash Book में होंगी उन सारी ट्रांजैक्शंस को टोटल करके, जैसे एक एक नेचर की आइटम है, सेम नेचर की आइटम है, उनको टोटल करके हमको कहां लिखना है, Receipt and Payment Account में लिखना है। पर एक बात आपको ध्यान रखनी है, ऐसी कोई भी ट्रांजैक्शन जो Cash Book में नहीं है, ऐसी कोई भी ट्रांजैक्शन जो आपकी Cash Book में नहीं है, आप Receipt and Payment Account के अंदर डायरेक्ट नहीं लिख सकते, क्योंकि Receipt and Payment Account आप किसकी हेल्प से बना रहे हो, Cash Book की हेल्प से। अब Cash Book के अंदर आपने कोई एक ऐसी आइटम नहीं लिखी तो आप उसको वहां पर भी डायरेक्ट एंटर नहीं करा सकते। ठीक है, ये बात हमको ध्यान रखनी होती है। फिर Receipt and Payment Account के क्या फीचर है। फीचर नंबर वन, इसका जो नेचर की बात कर रहे हैं, ये अकाउंट का नेचर क्या है, सिंपल सी बात है, ये अकाउंट भी दो साइड्स के अंदर होता है, left side right side. Left side में receipt, राइट साइड में पेमेंट। तो इसके ऊपर रियल अकाउंट का रूल फॉलो होता है। रियल अकाउंट का, रियल अकाउंट का रूल क्या होता है, debit what comes in, credit what goes out. जब जब पैसा आएगा या बैंक बैलेंस आएगा आप डेबिट में लिखते जाते हो, और जब जब जाएगा तो हम उसको क्रेडिट में लिखते हैं। तो डेफिनेटली इसका जो नेचर है वो रियल अकाउंट का नेचर होता है। Second, started with opening balance. Opening balance के साथ हमको स्टार्टिंग करनी होती है बैलेंस बीडी के साथ, या फेवर में आपके बैलेंस नहीं है तो आपको क्रेडिट से भी स्टार्ट करनी पड़ सकती है। अगर आपके पास कैश या बैंक बैलेंस आपका खुद का रखा हुआ है तो डेबिट से स्टार्ट कर लो टू बैलेंस बीडी। अगर बैलेंस आपका उल्टा हो रखा है, आपने बैंक को ही पैसे देने हैं, बैंक ओवरड्राफ्ट का पंगा चल रहा है, तो आपको शुरुआत क्रेडिट से करनी पड़ेगी बाय बैलेंस बीडी। इसी तरह क्लोजिंग का टॉपिक है, जब आप Receipt and Payment Account को क्लोज करोगे तो हम क्या लिखते हैं, बैलेंस सीडी। तो टू बैलेंस सीडी हो सकता है और बाय बैलेंस सीडी भी हो सकता है। आपका बैलेंस आपके फेवर में भी आ सकता है और आपके अगेंस्ट भी हो सकता है। तो ये बात हमको ध्यान रखनी है Receipt and Payment Account बनाते हुए। फिर इसकी डेबिट और क्रेडिट साइड के अंदर हमको कौन सी आइटम्स रिकॉर्ड करनी है, ये बात आप ध्यान से सुनिएगा। ये है Receipt and Payment Account, इसके अंदर हमको बस ये ध्यान रखना है, अगर आपका कैश या बैंक बैलेंस इफेक्ट हो रहा है आपको उसको रिकॉर्ड करना है, अदरवाइज रिकॉर्ड नहीं करना। मतलब कैश ट्रांजैक्शन या बैंकिंग ट्रांजैक्शंस अगर आपकी इफेक्ट हो रही है, बैंक बैलेंस या आपका कैश बैलेंस इफेक्ट हो रहा है तो आपको लिखना है।
अगर आपकी ट्रांजैक्शन नॉन कैश है, ऐसी ट्रांजैक्शन जो आप कैश में नहीं करते, आपको इसमें नहीं लिखनी, ध्यान रखना। हमको इस बात से कोई मतलब नहीं होता कैश इस साल का आया, नेक्स्ट साल का आया, नेक्स्ट ईयर का आया या प्रीवियस ईयर का आया, कैश आया है ना, लिख दो। इसी तरह से पेमेंट की बात, पेमेंट आपकी इस साल की आई, प्रीवियस ईयर की आई या नेक्स्ट ईयर की आई, पेमेंट की है ना आपने, आप लिखो। आपके पास पैसा आया तो लिखो, पैसा गया तो लिखो। आपको बस ध्यान रखना है नॉन कैश ट्रांजैक्शन नहीं लिखनी। आपने चाहे प्रॉपर्टी खरीदी है लिखो, आपने चाहे कुछ और खरीदा है लिखो। पैसा इफेक्ट होना बहुत जरूरी है, पैसे के ऊपर या बैंक बैलेंस के ऊपर इफेक्ट आ रहा है तो आपको बस यहाँ पे लिखना है हर हालत के अंदर। इसलिए जो इसका नेक्स्ट पॉइंट है वो यही है जो मैं आपको अभी बता रहा था, नॉन कैश आइटम्स को आपने एक इस बुक में नहीं लिखना होता। नेक्स्ट टॉपिक भी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, क्लोजिंग बैलेंस। क्लोजिंग बैलेंस आपको कैसे करना है, बैलेंस सीडी की हेल्प से। आपका फेवर में बैलेंस है तो डेबिट बैलेंस आ सकता है, अदरवाइज क्रेडिट बैलेंस भी आ सकता है। नेक्स्ट है purpose. Receipt and payment account के बिहाफ पर हमको यह पता नहीं लग पाता क्या करंट इनकम क्या करंट एक्सपेंडिचर से ज्यादा है या क्या करंट एक्सपेंडिचर करंट इनकम से ज्यादा है, मतलब हमको इस बात के बारे में नहीं पता लग पाता। Receipt and Payment Account बस हमको यही बताता है कि हमारा क्लोजिंग बैलेंस कितना है, हमारे पास कैश कितना रखा हुआ है, बैंक बैलेंस कितना रखा हुआ है, बैंक से हमने पैसा लेना है या बैंक को हमने पैसा देना है। अगर आप अपने Income and Expenditure Account को बना लेते हैं Receipt and Payment Account की हेल्प से, तो डेफिनेटली आपको बहुत कुछ पता लग पाता है। Yes, Income and Expenditure Account जो हम आने वाली वीडियोस में डिस्कस करेंगे। Income and Expenditure Account की हेल्प से आप सरप्लस या डेफिसिट का पता लगा पाते हैं, बोले तो प्रॉफिट या लॉस, बोले तो इनकम या एक्सपेंडिचर, या मैं ये भी कह सकता हूं आपको पता चल जाएगा हमारी इनकम ज्यादा है या एक्सपेंडिचर ज्यादा है। तो ये था हमारा सिंपल सा topic Receipt and Payment Account का। तो आने वाली वीडियोस के अंदर हम इस चैप्टर को और आगे कंटिन्यू करेंगे। तो मिलता हूं मैं आपको अब नेक्स्ट वीडियो में।